हेलो फ्रेंड्स, gyandeep experiment की एक न्यू वीडियो पे आपका स्वागत है। तो गाइस आज मैं आपको एक Brushed ESC बना के दिखाने वाला हूँ जो कि बहुत ही पावरफुल होने वाला है और इससे आप मोटर की डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हो। तो प्लीज दोस्तों वीडियो कंप्लीट वॉच करिएगा और वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इसे बनाना चाहिए या फिर नहीं। तो चलते रहेगा अपने टॉपिक पर। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक डीसी मोटर Speed Controller. ये जो है सबसे सस्ता वाला डीसी मोटर Speed Controller है, ये आपको आसानी से एक सौ या एक सौ बीस रुपये के आसपास मिल जाएगा। अमेजन में तो ये दो सौ के ऊपर है, लेकिन मैं आपको ये ऑफलाइन के प्राइस के हिसाब से बता रहा हूँ। बाकी अगर आप अमेजन से परचेज करना चाहते हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमें चाहिए दो सर्वो। बेसिकली इसकी स्पीड को कंट्रोल करने के लिए हमें सिर्फ एक सर्वो चाहिए और मैं दो सर्वो इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ जिससे कि मैं इसका डायरेक्शन भी चेंज कर पाऊँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे दो सर्वो यूज कर रहा हूँ। और ये भी आपको आराम से एक सौ या एक सौ दस रुपये के आसपास मिल जाएगा। उसके बाद हमें एक छोटा सा ऑन ऑफ स्विच चाहिए और आप ध्यान रखना कि आप सिक्स पिन वाला ही स्विच यूज करना। अगर आप थ्री पिन वाला यूज करोगे तो आपको दो स्विच की जरूरत पड़ेगी। फिलहाल मेरे पास इसी स्विच में सिक्स पिन है इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपके पास थ्री पिन का स्विच है तो आप दो इस्तेमाल कर लेना। उसके बाद दोस्तों हमें चाहिए finally RC Transmitter and Receiver. तो बेसिकली इससे ही चलाने के लिए मैं ईएससी बना रहा हूँ क्योंकि मैंने ईएससी ऑनलाइन देखा था, बहुत महंगा है। तो अभी मेरे पास पैसे नहीं कि मैं इसको खरीदूँ, इसलिए मैं सोचा अभी काम चलाने के लिए मैं खुद ही एक ईएससी बना लेता हूँ जो कि जुगाड़ से बनेगा। तो अगर बाद में अगर पैसे आएंगे तो मैं खरीद लूंगा। और अगर आपके पास ये वाला ट्रांसमीटर नहीं है तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से परचेज कर सकते हो। सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना है, जो Speed Controller का जो नॉब है ना उसमें आपको जो सर्वो का एक आर्म होता है उसको फिक्स कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसे स्क्रू से फिक्स कर डाला है और मैंने इसमें थोड़ा सा सुपर ग्लू भी डाल दिया जिससे कि ये फिक्स हो जाए। तो आपको भी इस तरह से कनेक्ट कर लेना है। मैं फिलहाल इस आर्म को काट नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे ये आर्म बाद में जरूरत पड़ सकती है तो मैं यहाँ से निकाल लूंगा, इसलिए मैंने इसको नहीं काटा है। बाकी अगर आपके पास ज्यादा आर्म्स पड़े तो आप इसको काट भी सकते हो। और ये जो सर्वो है कुछ इस तरह से लगेगा, ठीक है ना। तो अभी हमें कार्डबोर्ड का टुकड़ा चाहिए और इसमें मैं इस Speed Controller को डबल साइड टेप के द्वारा चिपका दूंगा। और आप डबल साइड टेप यूज करना, अगर आप डायरेक्ट सुपर से चिपका दोगे तो आपका जो ये सर्किट है यहाँ पे जाम भी हो सकता है, इसलिए मैं डबल साइड टेप का यूज कर रहा हूँ। और इससे क्या होगा कि इसका जो वाइब्रेशन है वो भी खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों अभी आपको क्या करना है कि जो सर्वो है ना उसको एकदम जीरो पे लेके आना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसे मैं चैनल थ्री पे यूज कर रहा हूँ क्योंकि चैनल थ्री थ्रोटल के लिए होता है। चैनल थ्री पे आप जहाँ पे स्टिक को रख देंगे सर्वो भी वहीं पे रुक जाएगा, इसलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो आपको जो है इस स्टिक को एकदम नीचे लेके आना है और सर्वो को उसी पोजीशन पे रख देना है। तो बेसिकली आपको सर्वो को इसी पोजीशन पे यूज करना है। अगर दूसरा किसी पोजीशन में यूज करोगे तो शायद ये अच्छे से काम नहीं करेगा, इसलिए आपको सर्वो को जीरो पोजीशन पे रखना है एकदम नीचे। उसका दोस्तों अभी सर्वो को यहाँ पे लगा देना है। और यहाँ पे एक बात और ध्यान रखना कि ये जो पोटेंशियोमीटर का नॉब का जो बीच में जो यहाँ पे गैप है ना, इसको आपको एकदम वर्टिकली रखना है, ठीक है ना, नाइन्टी डिग्री वर्टिकली रखना है इस सरफेस से। तो आप भी इसको इसी तरह कनेक्ट करना जैसे मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी दोस्तों मैं स्विच का कनेक्शन कर लेता हूँ। और दोस्तों कनेक्शन बहुत ही आसान है, मैं आपको वीडियो के एंड में इसका सर्किट डायग्राम दे दूंगा। तो गाइस फाइनली स्विच का कनेक्शन हो चुका है और यहाँ पे शॉर्ट ना हो इसलिए मैं यहाँ पे एक पेपर का टुकड़ा डाल दूंगा जिससे कि ये दोनों वायर शॉर्ट नहीं होंगे। ये बेसिकली मैंने स्विच बनाया जिससे कि हम मोटर की डायरेक्शन चेंज कर पाए। तो दोस्तों अभी ये दूसरा वाला जो सर्वो है इसको मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ। आप चाहे तो डबल आर्म की जगह सिंगल आर्म भी यूज कर सकते हो, मेरे पास यही है तो लगा हुआ मैं इसी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो इसको मैं डबल साइड टेप के द्वारा यहाँ पे चिपका दूंगा। और दोस्तों ये जो स्विच है मैं इसको यहाँ पे लगाने वाला हूँ जिससे कि इस सर्वो से मैं स्विच को ऑन ऑफ कर पाऊँ। तो गाइस फाइनली सारा कनेक्शन हो चुका है, आप लोग देख सकते हो ये जो कुछ इस तरह से काम करेगा। बेसिकली इस सर्वो से ये स्विच ऑन ऑफ होगा जिससे ये मोटर की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। तो अभी स्विच के दो वायर को मैं अपनी Speed Controller के मोटर वाले पार्ट में कनेक्ट कर देता हूँ, तो आपको भी कुछ इस तरह से कनेक्ट कर लेना है। और वीडियो के एंड में तो आपको सर्किट डायग्राम दे ही दूंगा मैं। तो ये फटाफट से इन सभी को पावर दे देते हैं। तो दोस्तों आपको दिखाने के लिए मैं ये वाला मोटर यूज कर रहा हूँ, तो इसको मैं फटाफट से कनेक्ट कर लेता हूँ।
बस मैंने सारा कनेक्शन कर डाला है और आपको इस Speed Controller में 12 वोल्ट सप्लाई देनी है और आपको रिसीवर में 5 वोल्ट सप्लाई देनी है। आप एक ही पावर सप्लाई यूज़ कर सकते हो दोनों अलग अलग टर्मिनल निकाल के, लेकिन मैं अलग अलग लगा रहा हूँ। तो वैसे अभी आप लोग देखना, मैं इसको घुमाऊंगा और ये धीरे धीरे घूमना स्टार्ट हो जाएगा। तो वैसे आप लोग देख सकते हो ये कितनी आसानी से घूम रहा है और इसका स्पीड भी धीरे धीरे इंक्रीज और डिक्रीज हो रहा है मैं जैसे जैसे इस जॉयस्टिक को मूव कर रहा हूँ। तो गाइस ये बिल्कुल हमारे एक Brushed ESC की तरह काम कर रहा है। ये मतलब बेसिकली पूरा मतलब परफेक्ट तो Brushed ESC नहीं है, लेकिन ये काम चलाओ Brushed ESC है। अगर आप इतने पैसे देकर नहीं खरीदना चाहते हो, क्योंकि एक Brushed ESC लगभग अमेजन पे आपको आठ सौ नौ सौ रुपये में मिलेगा और लोकल मार्केट में तो लगभग पाँच सौ रुपये ले ही लेगा। इसलिए दोस्तों मैंने इसको बनाया है और ये काफ़ी सस्ते में बनकर तैयार हो चुका है। तो इसका आप आसानी से काम चला सकते हो इससे। और बेसिकली ये वाला जो स्विच है, इससे मैं इसका जो स्विच है उसको ऑन ऑफ करूँगा, जिससे कि इसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। तो वैसे अभी आप लोग देख सकते हो ये जो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है और आप लोग अभी देख सकते हो ये क्लॉकवाइज घूमना स्टार्ट हो चुका है। बेसिकली इससे हम स्विच को ऑन ऑफ जब करेंगे, मोटर का जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो कितनी आसानी से हम इसका डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। तो वैसे अभी ना मैंने इसमें एक व्हील लगा दिया आपको ताकि अच्छे से दिखता रहे कि ये कैसे काम करता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है और जब मैं इसको पूरा मैक्स कर दूंगा ये फुल स्पीड में चला जाएगा। तो अभी देख सकते हो काफी अच्छे से ये घूम रहा है। तो आप भी इसे आसानी से बना सकते हो और इससे बेसिकली हम डायरेक्शन चेंज कर सकेंगे। तो आप लोग अभी देख सकते हो ये कितनी आसानी से डायरेक्शन चेंज कर रहा है बिना किसी दिक्कत के। आपको ध्यान रखना है कि आपको इस नॉब को ज़्यादा नहीं घुमा देना है, वरना सर्वो का आर्म को ज़्यादा रोटेट हो जाएगा और स्विच वगैरह का उखाड़ देगा। इसलिए आपको इसको आराम आराम से करना है। अभी मैं दोस्तों इससे आपको seven seven five D C motor चला के दिखाता हूँ। बेसिकली मैं आपको ये Angle Grinder चला के दिखाऊंगा जो कि मैं नहीं बनाया है। तो अभी मैं धीरे धीरे इसको ऊपर करूँगा। तो आप लोग अभी देख सकते हो ये धीरे धीरे घूमना स्टार्ट हो चुका है और अभी ये फुल स्पीड में तो नहीं गया क्योंकि इसको मैं पूरा मैक्स नहीं घुमा रहा हूँ, लेकिन ये ऑलमोस्ट मतलब Speed Controller काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है ये Brushed ESC. तो आप लोग देख सकते हो इससे हम seven seven five D C motor तक को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि ये हमारी काफ़ी Powerful ESC बन चुकी है और इसकी डायरेक्शन भी हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसका डायरेक्शन जो है चेंज हो चुका है। तो मैं आपको चलते चलते डायरेक्शन चेंज करके दिखाता हूँ। तो ये जो है डायरेक्शन चेंज कर रहा है, आप लोग देख रहे हो इसमें कुछ हलचल हो रही है, तो ये जो है डायरेक्शन चेंज कर रहा है। तो गाइस अभी मैं आपको इसका कंक्लूजन देता हूँ कि आपको इसे बनाना चाहिए या फिर नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले तो इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं। ये जो आपका Speed Controller है ये लगभग एक सौ बीस रुपये के आसपास पड़ता है और एक सर्वो भी लगभग एक सौ बीस रुपये के आसपास ही पड़ता है। तो अगर ऑल टोटल देखा जाए तो ये लगभग तीन सौ या साढ़े तीन सौ रुपये में बनकर तैयार हो चुका है। ये मैं आपको ऑफलाइन का प्राइस बता रहा हूँ कि ऑफलाइन अगर आप इन सबको परचेस करोगे तो लगभग आपको साढ़े तीन सौ में बनकर तैयार हो जाएगा और ऑफलाइन अगर आप ESC purchase करोगे तो वो आपको लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास पड़ जाएगा। और ऑनलाइन की बात करें तो अगर आप इसे बनाना चाहते हो तो ऑनलाइन तो लगभग आपका ये साढ़े सात सौ रुपये के आसपास चला जाएगा और Brushed ESC online लगभग आठ सौ से नौ सौ रुपये में मिलता है। तो देखा जाए तो इसमें मतलब फायदा है कि प्राइस आपको कम मिलेगी, लेकिन उस तरह के फीचर्स नहीं मिलेंगे जैसे कि नॉर्मल एक ESC में मिलता है। सबसे बड़ा जो फीचर है कि उसमें आपको डायरेक्ट ही आप उसका फॉरवर्ड और बैकवर्ड कर सकते हो, लेकिन इसमें आपको दो सर्वो की जरूरत पड़ती है, यानी कि आपका जो रिसीवर है उसका आपको दो चैनल में आपको इसको लगाना पड़ेगा तभी ये काम करेगा। बेसिकली अगर आपके पास फोर चैनल का रिसीवर है तो उसमें दो चैनल तो इसी के लिए चले जाएंगे, बाकी बस दो ही चैनल को यूज कर सकते हो। मेरे पास सिक्स चैनल का रिसीवर है इसलिए मैंने इसको बनाया, क्योंकि सिक्स चैनल में दो तीन चैनल ऐसे भी खाली ही रहते हैं तो इसलिए मैंने इसको बनाया है। बाकी अगर आपके पास फोर चैनल का रिसीवर है तब तो आपको इसे बनाना नहीं चाहिए, क्योंकि आप इससे सिर्फ आगे पीछे लेफ्ट राइट ही मूव करवा सकते हो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। यह बस प्राइस के मामले में जीत जाता है और इसे आप आसानी से बना सकते हो घर पे। बेसिकली आप काम चलाने के लिए बना सकते हो, अगर आप छोटे मोटे प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो, उसमें ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहते तो इसे आप आसानी से घर में बना सकते हो, क्योंकि ये जो है बस साढ़े तीन सौ रुपये में बनकर तैयार हो चुका है। और ये जो थोड़ा कॉम्प्लेक्स भी हो जाता है, काफी बड़ा सर्किट बन जाता है। नॉर्मल जो ESC वो छोटे से होते हैं, लेकिन ये थोड़ा बड़ा बन जाता है। तो गाइस अभी मैं इसका आपको सर्किट डायग्राम दे देता हूँ। तो गाइस I hope कि आपको ये वाला प्रोजेक्ट अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको ये वाला प्रोजेक्ट अच्छा लगा ना, एक लाइक जरूर से कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर।